Hey guys, welcome to my YouTube channel RoundRobin. TCS की तरफ से बिग ब्रेकिंग न्यूज आ रही है। TCS again sending direct offer letter without taking any interview. जो स्टूडेंट इलेवेंथ ऑफ दिसंबर को एग्जाम दिया था TCS फेज टू की, उनको भी Direct Offer Letter देखने को मिल रहा है। तो अब five fifth December and eleventh December exam direct get offer letter without taking any interview. तो ये बहुत बड़ा न्यूज़ है TCS की तरफ से, ब्रेकिंग न्यूज़ है। इस पर आ, क्या Update है, कितना सही है, कितना गलत है, सब कुछ not for every student why. So ये सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आज के वीडियो का, not for every student why. सारे स्टूडेंट को ये Direct Offer Letter नहीं मिल देखने को मिल रहा है, कुछ स्टूडेंट को इंटरव्यू मेल देखने को मिल रहा है एंड कुछ स्टूडेंट को वो भी देखने को नहीं मिल रहा है, वेट कर रहे हैं रिजल्ट के लिए। तो वो सब कुछ इस वीडियो में डिस्कस करेंगे एंड इस पे TCS की क्या Update है वो भी आप लोग के साथ मैं शेयर करूंगा एंड डिस्कस करेंगे। This offer is real, yes guys real है, कोई भी फेक नहीं है, इसका प्रूफ आपको आगे वीडियो में मिलेगा। TCS ऑल Result Updates, चाहे वो एग्जाम की बात का Update हो, टीआर के बाद का हो, एचआर के बाद का हो, ऑफर के बाद का हो, सारा Result Update इस वीडियो में देंगे। सारे क्वेरीज आप लोग की सॉल्व करने की कोशिश किया हूँ। ओके, सो प्लीज़ वीडियो को अंत तक जरूर देखना, एक लाइक जरूर कर देना एंड अगर आप चैनल पर न्यू हो तो एक सब्सक्राइब जरूर कर लेना चैनल को। TCS की डिस्क्रिप्शन बॉक्स, इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स आपको चेक करना है, वहां पे TCS की अप्लाई लिंक आपको मिलेगी। TCS की अभी भी अप्लाई लिंक एक्टिव है, आप वहां अप्लाई कर सकते हो। सारे स्टूडेंट एलिजिबल हो, ट्वेल्थ के बाद कोई भी एजुकेशन कराओ, आप अपने फ्रेंड्स, जूनियर, सीनियर्स के साथ भी जरूर शेयर कीजिएगा ये वीडियो। एंड आपको एक और लिंक मिलेगी जिसमें फिफ्थ ऑफ दिसंबर स्टूडेंट को Direct Offer Letter मिला था, uh, उस पर आपको वीडियो मिलेगी, वो भी आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, चेक कर सकते हैं। एंड TCS की जो लेटेस्ट लाइक Result Update है, इंटरव्यू Update है, इंटरव्यू क्वेश्चंस है, इंटरव्यू Experience है लेटेस्ट, वो भी आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में उसकी भी वीडियो मिलेगा, तो वो भी आप जरूर एक बार देख सकते हैं। एंड TCS की क्या बेनिफिट्स है, training, project, in hand salary and and उसके ग्रोथ रेट, तो उस पर भी मैंने वीडियो बना रखा है, वो भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा उसकी लिंक, तो उसको भी आपको ज़रूर एक बार चेक करना है। ओके, सो फर्स्ट मैं आप लोग को ये शो कर दूं कि जो मेल स्टूडेंट को आए थे सिक्सटीन ऑफ दिसंबर को ये मेल आया था रात के साढ़े आठ, आठ बजे के करीब, Update TCS selection process. जो स्टूडेंट इलेवेंथ ऑफ दिसंबर को TCS का एग्जाम दिए थे, उनका नाम था एंड उनके T D T I D था। इस मेल में आ, उनको ये बताया जा रहा था कि basis your performance in this online test conducted on December fifth. Okay, so ये मिसप्रिंट था गाइस, उन्होंने फिफ्थ दिसंबर को एग्जाम नहीं दिया था। ये जो पुराना वाला मेल था फिफ्थ दिसंबर वाले स्टूडेंट का, वही यहाँ पे वो लोग मे बी इनका वहाँ पे कुछ एडिट नहीं कर पाए या फिर कुछ मिसप्रिंट हो गया हो, कुछ इशू हो गया हो। यहाँ पे इलेवन दिसंबर होगा, इलेवन दिसंबर को ही ये स्टूडेंट एग्जाम दिए थे ओनली, तो इनको कंसिडर किया जा रहा है ऑफर के साथ, ऑफर के लिए। ओके, TCS ऑफर के लिए विदाउट टेकिंग एनी इंटरव्यू। ये गलत मेल नहीं है क्योंकि उनका नेम है, उनका D T C T I D है, तो ये गलत है ही नहीं। बट गाइस इनको ऑफर लेटर की मेल नहीं आई एंड जिस वजह से नेक्स्ट स्टेप पोर्टल पे इनकी ऑफर लेटर जनरेट नहीं हुई थी। आठ, साढ़े आठ, नौ बजे करीब में ये स्टूडेंट को मेल आया, स्टूडेंट पैनिक कर रहे थे, उनको ऑफर लेटर जनरेट नहीं हुई थी। उनका ऑफर लेटर जनरेट हुआ है रात के ग्यारह बजे से ग्यारह बारह बजे करीब में। ओके, सो ये रियल है, फेक नहीं है। उनका नेक्स्ट स्टेप पोर्टल पे जो ट्रैक माई एप्लीकेशन है उसका मैं आप लोग को स्क्रीनशॉट यहाँ पे दिखा रहा हूँ, इनको देख लीजिए। कैंडिडेट बैच्ड हुए थे, ये इलेवेंथ ऑफ दिसंबर को एग्जाम दिए थे, ये बैच्ड हुए थे फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर को दो बजे तीन बजे दिन में। ओके, तीन बजे दिन में ये बैच्ड होते हैं। बैच्ड मीन्स होता है आप इंटरव्यू के लिए सिलेक्ट हो गए हो। ओके, ऑफर लेटर इनका जनरेट हुआ है सिक्सटीन ऑफ दिसंबर को ग्यारह बज के ग्यारह मिनट पे, ग्यारह बजे रात में। तो मैंने बोला कि eight, eight P M like around आपका मेल आया था, selection mail, and offer letter generate नहीं हुआ था, ऑफर लेटर आपका जनरेट हुआ ग्यारह बजे रात में। फिर उन्होंने ऑफर लेटर एक्सेप्ट भी कर लिया, सब कुछ ये रियल है, फेक नहीं है, और ये I L P eligible भी हो गए हैं। ओके, सो यहाँ पे आप देख सकते हो बैच्ड हुए हैं शाम में तीन बजे पंद्रह को, इनका कोई भी इंटरव्यू नहीं हुआ है। ओके, सो रात में इंटरव्यू होगा नहीं, and all right, and sixteen of December को इनको रात में ऑफर लेटर जनरेट हो चुका है। तो यहाँ पे कोई भी इंटरव्यू नहीं हुआ है। एंड नेक्स्ट मैं एक और आप लोग को अपडेट दे दूं, जो स्टूडेंट को फिफ्थ ऑफ दिसंबर को जो स्टूडेंट ने एग्जाम दिया था उनको भी Direct Offer Letter आया था, तो उनकी क्या अपडेट है like track my application portal पे, तो यहाँ पे देख सकते हैं बैच्ड ये नौ को हो गए थे। ओके, एंड इनका ऑफर लेटर जनरेट हो गया था इलेवेंथ ऑफ दिसंबर को, क्योंकि ये फिफ्थ ऑफ दिसंबर को एग्जाम दिए थे, ऑफर लेटर एक्सेप्ट किए फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर को, फिर I L P eligible हो गए सेम डे, फिर I L P schedule भी हो चुका है, एंड ज्वाइनिंग लेटर इनका जनरेट भी हो चुका है। इनका जो ज्वाइनिंग लेटर है वो ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ दिसंबर को है। तो जो स्टूडेंट फिफ्थ ऑफ दिसंबर के बेसिस पे Direct Offer Letter मिला है उनकी ज्वाइनिंग डेट ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ दिसंबर है। जो स्टूडेंट पहले ऑफर लेटर एक्सेप्ट किए होंगे उनका may be twenty third of December भी ज्वाइनिंग डेट होगा। सो ये इलेवेंथ वाले, इलेवेंथ दिसंबर वाले स्टूडेंट का ज्वाइनिंग डेट आपका जनवरी फर्स्ट वीक होगा। सो जनवरी फर्स्ट वीक में आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो ज्वाइनिंग डेट may be six of January. Okay, या सो ये सारे इंपॉर्टेंट मेल हो गए, ये पॉइंट आप लोग का क्लियर हो गया। ये ऑफर लेटर रियल है, फेक नहीं है, क्योंकि फिफ्थ ऑफ दिसंबर स्टूडेंट का मैं डेट ऑफ ज्वाइनिंग भी आप लोग को शो कर दिया हूं, इनका ज्वाइनिंग लेटर जनरेटेड हो चुका है। तो ये फेक है, फेक नहीं है, रियल है। एंड अब अदर अपडेट देखते हैं एंड आपके सारे डाउट क्लियर करते हैं। TCS ऑल इंपॉर्टेंट अपडेट्स देखते हैं। TCS sending again direct offer letter, okay, without taking any interview. This is real, not fake. आप लोग को मैं वीडियो में शो कर चुका हूं। Uh, those who wrote on 11 December 2021 exam got direct offer. Okay, those who received direct offer after this, so बहुत सारे स्टूडेंट का डाउट है कि ऑफर लेटर आ गया आफ्टर दिस क्या होगा, तो after this, like after accepting within week you will get joining letter. So जैसे ही आप एक्सेप्ट करते हो विद इन वीक आपको ज्वाइनिंग लेटर आ जाएगा। Previous they also sent for those who wrote exam on fifth December. So previous also direct उन्होंने ऑफर लेटर सेंड किया था, uh, जो फिफ्थ ऑफ दिसंबर को एग्जाम दिए थे। Those who accepted offer also got DOG. So मैंने दिखा दिया पांच ऑफ दिसंबर वाले स्टूडेंट जो ऑफर लेटर जिनको आया था वो एक्सेप्ट कर लिए, उनको डीओजी भी डेट ऑफ ज्वाइनिंग भी आ चुकी है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ दिसंबर को। सेकेंड Important Update एंड देख लेते हैं। This is not applicable on every student. Why? आज की सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सबसे इंपॉर्टेंट डाउट, सारे स्टूडेंट के लिए एप्लीकेबल क्यों नहीं है? Not every student got direct offer letter, सारे स्टूडेंट को क्यों नहीं आ रहा है Direct Offer Letter? जो स्टूडेंट का लाइक कट ऑफ क्लियर है TCS के लिए, ओके, जो एक से दो कोडिंग सॉल्व की है, एक या गुड दो कोडिंग, या फिर जिनका एप्टी वर्बल रीजनिंग में अच्छा स्कोर है। Those who also solve same questions like above.
Student not got direct offer. So जो स्टूडेंट ने एक कोडिंग सॉल्व किया उनको Direct Offer आ रहा है, जो स्टूडेंट एक कोडिंग एक कोडिंग सॉल्व किया है सेम उनके जैसे ही उनको कुछ भी Direct Offer letter नहीं आ रहा है। Few student got interview mail on basis of 5th December 2021 exam, few got direct offer, why and how? ये क्यों हो रहा है एंड कैसे हो सकता है? कुछ स्टूडेंट को Direct Offer letter आ रहा है, कुछ स्टूडेंट को लाइक इंटरव्यू मेल आ रहा है, जबकि दोनों का स्कोर सेम है, सेम क्वेश्चन सॉल्व किए। तो इस पे हम लोग को कमेंट चाहिए, मुझे कमेंट चाहिए आप लोग से गाइस। कुछ स्टूडेंट ने मुझे मैसेज किया है कि मुझे इंटरव्यू मेल आया है on basis of fifth December exam. Okay, so मुझे कंफर्मेशन नहीं है, मैं श्योर नहीं हूँ हंड्रेड परसेंट, बट स्टूडेंट बोल रहे हैं तो उनको आया होगा। तो आप लोग ये कमेंट करके जरूर बताओ किसी स्टूडेंट को फिफ्थ दिसंबर एग्जाम के बेसिस पे इंटरव्यू मेल आया है क्या? अगर ऐसा हो रहा है तो ये सही में एक्सेप्टेबल नहीं है TCS की तरफ से, क्योंकि सेम क्वेश्चन के बेसिस पे आप किसी को Direct Offer letter भेज रहे हो, किसी को आप इंटरव्यू मेल भेज रहे हो, तो ये एक्सेप्टेबल बिल्कुल नहीं है। ये क्यों हुआ है एंड कैसे हो सकता है ऐसा? Few who solve same question like above not got even a interview call. कुछ ऐसे भी स्टूडेंट है जिनको इंटरव्यू कॉल भी अभी नहीं आया, वो उनका भी सेम स्कोर है, लेकिन उनको वेट करना चाहिए। I think they will get, so आपको वेट करना चाहिए, आपको मिलेगा इंटरव्यू मेल मिलेगा, वो लोग वन बाय वन सेंड करते हैं। तो सेकंड क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट था, आई होप जितना इंफॉर्मेशन था मैंने आपको Update दिया। And third one, there is no any clarity on this from TCS side. So कोई भी कोई भी Update नहीं आया है TCS साइड से कि क्या उनका आ, क्या उनका लाइक रीजन है Direct Offer letter send करने का। स्टूडेंट पैनिक कर रहे हैं, सबके साथ क्यों नहीं हो रहा है same behave. Okay, so same like same treat नहीं किया जा रहा है सारे स्टूडेंट को, तो this is not acceptable. Yes guys, what's your opinion, आपकी क्या ओपिनियन है कमेंट करके जरूर आप लोग बताओ। ओके, आप लोग क्या सोचते हो इस पे? सो, ये एक्सेप्टेबल नहीं है क्योंकि सेम गाइस को यार ऑफर लेटर आ रहा है, सेम गाइस को इंटरव्यू मेल आ रहा है, तो लाइक सेम स्कोर है, सेम डे एग्जाम हो रहा है, तो it's okay for direct offer letter. Direct offer letter कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, सो uh, ये TCS लाइक कंपनी की ये प्रोसेस है, उनकी जो भी सिलेक्शन प्रोसेस है ये uh, उनका राइट्स है। ओके, वो कैसे भी रिक्रूट करे स्टूडेंट को, बट विदाउट एनी इंटरव्यू या without any interview, but why not for every student. So या सो सारे स्टूडेंट के साथ ऐसा होना चाहिए ना, कुछ स्टूडेंट के साथ क्यों पार्शियलिटी क्यों? सो टेक महिंद्रा के K P I T also not take any interview, ये लोग भी Direct Offer letter send करते हैं, ये लोग भी इंटरव्यू नहीं लेते हैं। टेक महिंद्रा के पी आई टी आप लोग को ऑलरेडी मालूम होगा, नहीं मालूम है तो चैनल के रिसेंट वीडियो देख सकते हैं। So how TCS change hiring process in the middle and maybe अगर हायरिंग प्रोसेस चेंज हुआ है तो मिडिल में कैसे चेंज कर सकते हैं? अभी लाइक मिडिल में लाइक TCS की अभी हायरिंग जो चल रही है, सो मिडिल में चेंज नहीं कर सकते हैं। अगर आपको चेंज करना भी है तो आप नेक्स्ट हायरिंग से कर सकते हो कि आप Direct Offer letter send करो, इंटरव्यू uh, नहीं होगा। ओके, सो ये सारे लाइक पॉइंट है। एंड नेक्स्ट जो देखते हैं, जो फोर्थ क्वेश्चन है उस पर आप देखते हैं, ये इंपॉर्टेंट है।
Is it really TCS phase two hiring process was change after extend of registration date? या सो एक जो इंपॉर्टेंट लाइक कॉन्सेप्ट मुझे समझ में आ रहा है, बट ये ट्रू नहीं होगा, बट देख लेते हैं। TCS phase 2 की हायरिंग प्रोसेस चेंज हो गया after extend of registration date. So few days ago last date जो था अप्लाई करने की TCS Ninja phase 2 hiring की वो 30 नवंबर था, 30 नवंबर था। Then after fifteenth of December हो गया। सो कुछ दिन पहले तक फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर था, but now it is seventeenth of January 2022। तो जो स्टूडेंट को अप्लाई करना है लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आप 17 जनवरी हो गया है। तो यहाँ पे ये चीज़ देखते हैं कि maybe from first December, so ये जो 30 नवंबर के बाद जो फिफ्टीन दिसंबर एक्सटेंड हुआ, तो 1 दिसंबर से maybe from 1 December they change hiring process after this first exam was fifth December then eleventh of December. So maybe ये जो न्यू एक्सटेंड हुआ डेट, तो लाइक uh, 1 दिसंबर के बाद जो दो ही एग्जाम हुआ है अभी तक, 5 दिसंबर को और 11 दिसंबर को, तो इस दोनों एग्जाम के थ्रू वो Direct Offer Letter सेंड कर रहे हैं। मे बी इनका हायरिंग प्रोसेस चेंज हो गया हो, लेकिन फिर वही डाउट आता है ना कि सारे स्टूडेंट के साथ तो ऐसा नहीं हो रहा है, कुछ स्टूडेंट को Direct Offer Letter मिल रहा है, कुछ स्टूडेंट को इंटरव्यू मेल आ रहा है उस दोनों एग्जाम के बेसिस पे। तो ये ट्रू नहीं है, बट ऐसा लाइक गेस कर सकते थे हम लोग। And in both student got direct offer, not sure, ऐसा मैं श्योर नहीं हूँ क्योंकि ऐसा हो नहीं सकता है ऐसा, क्योंकि कुछ स्टूडेंट को तो इंटरव्यू मेल भी आ रहा है ना, बट ऐसा लाइक एक कॉन्सेप्ट समझ में आता है क्योंकि TCS की तरफ से कोई Update नहीं है, कोई इनके तरफ से क्लैरिटी नहीं मिल रहा है। Those who based on basis of October November exam not got direct offer, they all invited for interview. So yeah so बहुत सारे स्टूडेंट जो नवंबर में फेज 2 एग्जाम दिए हैं तो उनको अभी भी इंटरव्यू मेल देखने को मिल रहा है, वो बैच्ड हुए हुए हैं नेक्स्ट स्टेप पोर्टल पे। जो स्टूडेंट बैच्ड हो गए वो नेक्स्ट स्टेप पोर्टल पे उनको इंटरव्यू मेल आएगा, मे बी अभी नहीं आ रहा है, 1 वीक 2 वीक 1 मंथ बाद भी आप लोग को स्टूडेंट आ सकता है। तो ये भी आप लोग के डाउट थे वो आप लोग का क्लियर हो गया होगा। तो या नेक्स्ट प्रीवियस Result Update queries देख लेते हैं। सो गाइज इसका ओवरऑल कंक्लूजन यही है कि कोई भी TCS की तरफ से Update नहीं है। जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मुझे लगा है, जो पॉइंटर मुझे लगा है, मैं वो हाईलाइटेड किया हूँ, तो आप लोग भी कमेंट करके ज़रूर बताएँ एंड सो अदर स्टूडेंट भी समझ पाए कि स्टूडेंट की क्या स्टेटस है। नेक्स्ट uh, जो like previous Result Update queries है, फर्स्ट देख लेते हैं। uh, ये मैं ऑलरेडी पहले वाले वीडियो में बता चुका हूँ, बट कुछ मैंने इसमें ऐड ऑन किया है, तो आप लोग एक बार गो थ्रू हो जाओ। TCS start rejecting also after HR round, yes those who attended HR round on next day after T R M R, like आप टी आर एम आर दे दियो उसके बाद एचआर राउंड दे रहे हो किसी दूसरे दिन, तो एचआर राउंड के बाद भी रिजेक्शन मेल आ रहा है स्टूडेंट को, पहले ऐसा नहीं होता था। ओके, सो अगर आपका एक ही पैनल में T R M R H R होता है तो उसके बाद रिजेक्शन मेल आता है, तो समझ में आता है कि मे बी आप टी आर या फिर एम आर या एच आर के किसी वन एक के बेसिस पे आप रिजेक्ट हुए हो, but after H R like T R M R के बाद जब एच आर आता है तो आपको ऑलरेडी पता होता है कि आप टी आर में सिलेक्ट हो चुके हो, तब आपको एच आर मिला है, तो आफ्टर एच आर रिजेक्शन नहीं होता था, बट अब वो भी देखने को मिल रहा है। TCS interview result through phone call भी स्टूडेंट को मिल रहा है। Okay, done with T R M R round not received H R mail, तो ये उस पर Update है। ये भी डाउट, सेकंड क्वेश्चन जो, जो भी स्टूडेंट का डाउट है उसका आंसर ये है, आप लोग पढ़ सकते हो इसको। सो जनरली वो 1 से 2 दिन में एच आर कंडक्ट करवाते हैं, 5 टू 10 डेज में भी हो रहे हैं, बट 1 मंथ तक भी आप वेट कर सकते हो।
जो थर्ड डाउट है after T R M R H R तीनों हो चुका है, no mail waiting for result, तो उस स्टूडेंट का जो आंसर है वो ये आंसर है, आप यहाँ पे पढ़ सकते हो। दो से दस दिन जनरली लगता है ऑफर लेटर सेंड करने में after H R mail, but आप लोग एक मंथ तक एक्सपेक्ट कर सकते हो गाइस। ओके, सो फोर्थ जो डाउट है, after phase two exam no updates on interview और Direct Offer. सो बहुत सारे स्टूडेंट ने फेज टू एग्जाम दिया है, उसके बाद कोई अपडेट नहीं आया है इंटरव्यू के लिए या फिर Direct Offer के लिए, स्पेशली फोर्टीन नवंबर स्टूडेंट, क्योंकि बहुत सारे मैसेज डाउट कमेंट आ रहे हैं। फोर्टीन नवंबर का स्टूडेंट जो स्टूडेंट एग्जाम दिए थे या फिर एनी वन जो एग्जाम दिए उनको नहीं आया, तो generally student got in five to ten days. So after phase two written exam पाँच से दस दिन बाद आपको इंटरव्यू मेल देखने को मिलता है नेक्स्ट स्टेप पोर्टल पर बैच, या फिर ऑफर लेटर भी अभी आप जैसे देख रहे हो फिफ्थ और इलेवन दिसंबर स्टूडेंट को आ रहा है, but you can expect till one month, आपको एक्सपेक्ट करना है एक मंथ तक, क्योंकि ये इस बार TCS के रिजल्ट डिले है। For every result you can wait till rejection mail. TCS rejection mail send करती है गाइस, तो आप लोग रिजेक्शन मेल तक वेट कर सकते हो सारे कंडीशन रिजल्ट्स के लिए। I hope आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। अभी भी कोई डाउट है TCS रिगार्डिंग आप कमेंट करके पूछ सकते हो। चैनल के रिसेंट वीडियो जरूर देखना, किसी भी वीडियो से रिगार्डिंग कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स जरूर चेक करना, उसमें आपको कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स मिलेंगे। I hope ये वीडियो आप लोग के लिए बहुत इंफॉर्मेटिव रहा हो। प्लीज एक लाइक जरूर कर देना। Thank you, all the best.